So welcome everyone.
Phi Phi island में 3 दिन रुकने के बाद अब हम जा रहे हैं Krabi.
तो अभी हम पहुंचे हैं फीफी से वापस Krabi के पियर पे और Surat Thani जाना है अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन के लिए। तो हमें सोचा कि पहले कुछ इंडियन खाना खा लेते हैं, तो अभी हम आए हैं तंदूरी नाइट्स। अभी टाइम हो रहा है 11 AM, तो हम पहले यहाँ पे खाना खाएंगे, थोड़ा सा Ao Nang Beach घूमेंगे और फिर हमें यहाँ से जाना है डॉक्सान पियर जो Surat Thani में है, और वहां से हम फेरी लेके जाएंगे। 3 घंटे की राइड करके हम पहुंचेंगे Surat Thani. और यहाँ पे बहुत इंडियन रेस्टोरेंट्स और बहुत इंडियंस आते हैं यहाँ पे। Krabi बहुत टाइम से फेमस है इंडियन टूरिस्ट के लिए।
हाँ,
तो हमने खाने में क्या क्या ऑर्डर किया है?
दाल मखनी, कढ़ी पकौड़ा,
कढ़ी पकौड़ा, नान, लच्छा पराठा, राइस, पालक पनीर। और अभी ना 11 ही बजे, तो 11 बजे लिटरली हमारा ब्रंच हो रहा है, क्योंकि उसके बाद हमें कुछ नहीं मिलने वाला है।
पालक पनीर।
Because मेरे को तो आदत है कि मैं पाइनएप्पल फ्राइड राइस पे जी लेती हूँ, बट इन दोनों को बड़ी मुश्किल हो रही है क्योंकि इनको इतनी आदत नहीं है फ्राइड राइस खाने की।
नहीं राइस खाने,
तो हम जाते जाते 2-3 परांठे भी पैक करा के लेके जाएंगे अचार के साथ, और फिर देखते हैं।
और जो हमने कुर्सियां ली है ना, वो हमने बहुत यूज की।
हाँ,
रास्ते में हम चाय भी बनाएंगे और बिना गैस के।
मैगी मैगी,
हमने बड़ी मेहनत से बड़ी शॉपिंग की थी ना, अभी तक कुर्सियां खुली ना टेबल खुला ना गैस, गैस ही नहीं है तो बर्नर तो यूज ही कहाँ से होगा। बर्तन पतीले सब कुछ रखा हुआ है, छुरी भी रखी हुई थी सेब काटने के लिए, तो सेब तो दान दे दिए फीफी में। अब आगे देखते हैं।
अब नींबू नींबू रखे हैं।
नींबू नींबू है हमारे पास।
नींबू,
खाना खाने के बाद साहिल और ऋषि को लेना था कुछ सामान, तो मुझे लगा जब तक ये लोग शॉपिंग करते हैं तब तक मैं यहाँ की the famous Ao Nang beach देख लेती हूँ।
बाकी आइलैंड्स की बीचेस और Krabi की बीचेस में एक मेजर डिफरेंस ये है कि यहाँ पे जो बीचेस हैं वो है सराउंडेड बाय लाइमस्टोन माउंटेन्स, जो कि एकदम मेरे पीछे हैं, जो कि बीचेस की ब्यूटी को एकदम नेक्स्ट लेवल पे लेके जाती हैं। I don't know आपको वीडियो में कितना डिफरेंस पता चलेगा या नहीं पता चलेगा, बट जब आप यहाँ पे पर्सनली आएंगे तो आपको ये डिफरेंस ज़रूर पता चलेगा। तो अभी हम बिना किसी देरी के चलते हैं अपनी गाड़ी की तरफ, क्योंकि हम हो चुके हैं ऑलरेडी लेट अपनी Surat Thani पियर जाने के लिए और वहाँ से हमें जाना है koh samui.
तो चलिए शुरू करते हैं Krabi से Surat Thani का सफ़र, जो कि है 217 किलोमीटर। और ये सफ़र होने वाला है बहुत ही मज़ेदार, क्योंकि हम सबसे पहले गुजरेंगे घने जंगलों के बीच में से और उसके बाद जहां तक आपकी नज़रें जाएंगी वहां तक होगा एकदम सीधा रास्ता। और पियर पे पहुंचने के बाद हम और हमारी कार दोनों ही फेरी पे बैठ के जाएंगे koh samui.
Krabi से Surat Thani के रोड का जो मज़ा है वो अपना ही है। हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है 155 पे और ड्राइवर रुकने का नाम नहीं ले रहे,
क्योंकि रोड इतना सीधा है और हर पैच के बाद कम से कम भी ये 6 या 7 किलोमीटर का तो लंबा पैच होगा जिसमें इतनी ज़्यादा स्ट्रेट रोड है, तो स्पीड तो ऑफकोर्स बनेगी बनेगी।
150 से नीचे तो तू मान ही नहीं रहा है ना,
अरे तो ऐसे 130 पे चला रहा हूँ तो ये तो ऐसा लग रहा है कि भाई क्या कर रहे हैं।
पैदल ही चल रहे हैं।
हाँ,
और 3 घंटे के बाद फाइनली हम पहुंचते हैं सूरत थानी।
पहुंच गए भी, पहुंच गए। Seatran ferry. Information, passenger tickets, present your ID card, passport, cash. क्या मतलब हुआ अब इसका? इधर जाए।
मतलब लेफ्ट लो, ज्यादा गप गलौंजड़ नहीं मारो।
ओह, टिकट पर तो ये
वाह जी,
इतने बोर्ड पढ़ने के बाद भी अगर रास्ता गलत लें तो
सब वही पर रह गया।
मतलब आदमी क्या ही करे, मेरे तो समझ के बाहर है। इतने बोर्ड पड़े भाई, इतने बोर्ड पड़े जिसका कोई हिसाब नहीं है।
फिर बटाबर भी करेगी।
है।
चलो गाड़ी निकलनी होगी।
जीजू यू टर्न अलाउड है यहाँ से कि नहीं?
हाँ,
ये ले लेगा। ये है टिकट पॉइंट koh samui.
कितना ऑर्गेनाइज सिस्टम है यार ये पूरा का पूरा है।
बहुत ही ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड है।
3 बजे है समुई की।
3 बजे
कौन जल्दी करो।
हाँ
तो जल्दी कैसे करें आप?
है, 20 मिनट है।
तो
Total 4 1060. That includes the car fees also?
Yes.
Okay.
and you need only cash, can we do PromptPay?
और credit card?
PromptPay can.
नहीं।
क्या सीन है ना, ये इतना ज़्यादा ट्रैफिक है यहाँ पे।
बहुत सारी गाड़ियां जा रही हैं आज, तो हमें 2 घंटे की वेटिंग है। ऑल्दो हम 3 बजे पहुंच गए थे यहाँ पे, मतलब 2:40 पे पहुंच गए थे।
3 से पहले ही पहुँच गए थे 2:45 पे।
तो एक फेरी 3 बजे की, एक फेरी 4 बजे की, एक फेरी 5 बजे की है। तो हमें ना 3 बजे वाली मिली ना 4 बजे वाली मिली, हमें मिली है 5 बजे वाली। अब 2 घंटे बैठते हैं यहाँ पे। पर I think यहाँ पे रेस्टोरेंट्स और वो सब का तो है अरेंजमेंट। को आप? ओके, इसने बोला अभी आगे जाना है, तो आगे जाके देखते हैं क्या है सीन, क्या पता।
आधे घंटे बाद तो हमें पार्किंग का वो मिला।
अब यहाँ पे भी एक लंबी लाइन लगी होगी I am sure. ओह नहीं लगता।
अच्छा, एक्चुअली हमारी गाड़ी शिप के थ्रू जाएगी ना, तो I am sure इनकी काफ़ी फॉर्मेलिटीज होंगी।
4 passenger and oh 3 passenger 1 driver and car. Passenger walk, scan QR code, all 3.
Yes. Yes. Yes.
Okay, तो पैसेंजर्स को निकल के यहाँ से अलग रास्ते से जाना है और मेरे को गाड़ी लेके सीधा जाना है। तो मेरा QR code यहाँ पे है, पैसेंजर्स का QR code यहाँ पे है।
साहिल, ऋषि और हमने QR code scan किया और चल दिए अपनी फेरी की तरफ। और दूसरी तरफ है नन, जिसे हमारी कार को फेरी के अंदर लेके जाना है।
टिकट का ओके। और अब सीधा हमें जाना है। ओके, तो ये रैंप बनाए हुए है इन्होंने, सामने समुंदर और ये अंदर शिप। इसने बता दिया कहाँ पे गाड़ी खड़ी करनी है मुझे। और कार के नीचे इन्होंने ब्लॉक्स लगा दिए हुए हैं ताकि ज़्यादा हिले डुले ना कार। ओके, तो यहाँ पे गाड़ी तो हो गई है पार्क। I think इसके अंदर इस लेवल पे मेरे को जितना दिख रहा है 20-25 कार्स आ सकती हैं। तो अब मैंने गाड़ी लगा दी यहाँ पे। I think यहाँ से ही अब ऊपर जाने का रास्ता है, वो लोग तो दूसरे रास्ते से पहुँच चुके हैं।
यही है जीजू, यहाँ है नीचे।
कहाँ है नुनू?
यहाँ है आपके नूनू, यहाँ है।
नुनू?
तो हमारी फेरी राइड शुरू हो गई और हम लोग जिस फेरी से जा रहे हैं उसका नाम है Seatran, Seatran कंपनी का नाम है और उन लोगों की ये फेरी है। और ये ऐसा रिव्यूज और देखने में भी लगता है कि ये वाली नई बिल्ड फेरीज है। और एक और कंपनी है यहाँ पे जो फेरीज चलाती है और वो है राजा फेरी, जिसका पियर है वो वाला, और पीछे उसकी एक शिप भी आ रही है साथ साथ। तो देखने से ही पता लग रहा है कि वो बड़ी पुरानी टाइप की शिप है। न्यूज में तो ये भी आया था कि पिछले साल एक राजा फेरी डूब भी गई थी। तो सब मोस्टली रिव्यूज में और ऑनलाइन रेपुटेशन अगर देखें और बाकी सब चीज़ें देखें तो लोग मोस्टली प्रेफर करते हैं या रेकमेंड करते हैं कि Seatran. पोर्ट पे आओ, यहाँ पे बड़ा सिंपल सा रूल है, अपने लिए टिकट्स लो और अगर गाड़ी भी आपको साथ में लेके जानी है तो गाड़ी की भी टिकट ले लो। हम 4 लोगों का टोटल पड़ा 1060 बाट और पर पर्सन 170 बाट है। और गाड़ी के साथ अगर आपको गाड़ी भी लानी है तो 550 बाट का रेंट पड़ता है। तो बड़ा फेयरली सिंपल था, थोड़ा सा वेट करना पड़ा हमें। ऑल्दो जिसने टिकट दिया था वो तो बोल रही थी कि 5 बजे की फेरी मिलेगी, बट I think कुछ अवेलेबिलिटी आ गई होगी या कैंसिलेशन आ गई होगी। तो हम 2:40 पे पहुंचे थे और 3:30 वाली फेरी जो निकली वहां से वो हमें मिल गई। तो अब आपको फेरी दिखाते हैं, चलो।
ये एरिया इस फेरी का अपर डेक है, जहाँ पे अप्रॉक्सीमेट 160 से 180 लोगों के बैठने की कैपेसिटी है। और सबसे बेस्ट चीज़ है कि ये एरिया पूरा शेड से कवर्ड है, तो आप आराम से यहाँ रिलैक्स कर सकते हैं और उसके साथ साथ व्यू का पूरा मज़ा ले सकते हैं।
तो मैक्सिमम सिर्फ इतना आगे तक आ सकते हैं और उसके बाद सिर्फ कैप्टन्स और वो सब ही अलाउड होंगे शायद। I think ये मेन कंट्रोल रूम है इसका, ब्रिज जिसे बोलते हैं ब्रिज। वो सामने I am sure Koh Samui है क्योंकि इतना बड़ा आइलैंड और कोई है नहीं, तो I think वो है कोह समुई। ट्रैवल टाइम है 1.5 घंटे का, तो हमें 1.5 घंटा लगेगा, तो 5 5:15 के बीच में हम पहुंच जाएंगे। तो ये तो हुआ अपर डेक। चलो अब जाके देखते हैं नीचे लोअर डेक कैसा है। लोअर डेक में मैंने सुना है कि एसी है और छोटी मोटी शॉप्स हैं, और पहले इस वाली शिप पे मसाज भी होती थी, तो थाई फुट मसाज और क्योंकि 1.5 घंटे तक लोग क्या करेंगे, तो देखते हैं अब वो है कि नहीं है। तो ये आ गया lower deck. Lower deck AC है और इसमें दुकानें भी हैं, चलो देखते हैं अंदर। ये तो एकदम ट्रेन वाली फीलिंग है। ये पूरा एसी है, एसी कंपार्टमेंट है ये। इसमें भी अराउंड 150-160 लोग तो आराम से बैठ सकते हैं, जितना मैं रफली काउंट कर रहा हूँ सीटिंग। यहाँ पे और सीटिंग अवेलेबल है और दो टीवी भी लगे हुए हैं लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए, बट मोस्टली इस पे थाई चैनल्स हैं, तो हमारे देखने का तो है नहीं ज़्यादा। यहाँ पे हॉट वाटर की फैसिलिटी है और ये छोटा सा 7-Eleven या मार्ट टाइप का बनाया हुआ है। इशिता ऑफ कोर्स पहुंच चुकी है।
चलो यहाँ पे आके देख लेते हैं खाने के लिए क्या क्या अवेलेबल है। तो ये तो हो गया पानी, कोल्ड ड्रिंक्स और ये सब का सेक्शन, स्नैक्स, चिप्स, कुकीज, और वहाँ पे हैं ready to made kappa noodles. I think बड़ा बेसिक सा सेटअप है।
अरे ये अवेलेबल है, बहुत बड़ी बात है।
भाई 1.5 घंटा बैठा बैठा इंसान क्या करेगा, तो बड़ी लंबी ड्राइव करके आए हैं या फिर आपके पास टाइम है तो यहाँ पे इस लेवल पे ये मसाज रूम अवेलेबल है। 45 मिनट्स की मसाज एज पर जो अभी का प्रमोशन चल रहा है या जो पैम्फलेट पे लिखा है वो है 300 बाट का। तो ऑल ओवर थाईलैंड इतने की मसाज होती है।
हमारी बोट राइड इतनी स्मूथ और कंफर्टेबल थी कि हम कब koh samui पहुंच गए हमें पता ही नहीं चला।
शिप की पार्किंग हो गई यहाँ पे समुई आइलैंड पे। अब चलो अब नीचे जाके गाड़ी लेते हैं और गाड़ी निकालते हैं वापस शिप से। गाड़ियां निकल रही हैं, चलो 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 चलो। ये भले ही छोटा सा एक्सपीरियंस है पर लाइफ का बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस मेरे को लग रहा है ये। मैंने कभी नहीं किया था पहले। शिप पे गाड़ी लोड करो और शिप से वापस गाड़ी ऑफ लोड भी करो।
Welcome to Koh Samui. और वो है हमारे साहिल और ऋषि।
अब होटल है यहाँ से 25 किलोमीटर दूर, जिसको लगेंगे 40 मिनट, को ज़्यादा ही बड़ा आइलैंड है ये तो।
हाँ, ये थाईलैंड का सेकंड लार्जेस्ट आइलैंड है।
हमने कहाँ स्टे किया और koh samui में क्या-क्या देखा वो सब हम आपको दिखाएंगे अपनी अगली वीडियो में। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर कीजिए सभी के साथ। Thank you so much for watching.